महिला खिलब दिनो दिन अपराद का गराब बढ़ता जा रहा है आया दिन कोई न कोई ऐसा मामला सामने आहीं जाता है कि मासुम बच्चियां घिनोने अपराद के सिकार हो रही है नबालिक बच्ची उसे रेप की वरदाते पर अब देश उबलने लगा है इन अपरादू के लिए लोगों में गुसा इसकदर बढ़ गया है कि रेप में मोत की सजा की मांग कर रहे है इस कड़ी में पुरुतर राज नागलेन से एक नबालिक के साथ रेप की घटना शामनी आई है जिसे सुनकर लोगों का गुसा आरोपी पर फुट पड़ा नबालिक से रेप करने वाले आरोपी को लोगों ने जम कर पीटा और उसे निर्वस्त का पूरे कस्वे में घुमाया दरसद नागलेन के लोंगलेन इलाके में सताही जुनको शात्मी पढ़ने वाले नबालिक बच्ची के साथ 29 साल के लोंगया फोम ने रेप किया था आरोपी ने खूद अपना गुनाह कबूल भी लिया गटना के दो दिन बाद लोगों ने आरोपी को पकड़ लिया और अस्थानी महिला संगठन के काईज करताओं के साथ मिल कर आरोपी को सजा दे लिया महिला संगठन के काईज करता और अस्थानी लोगों ने आरोपी हीओ को जम कर पिटा और उसे चोराय पर निर्वस कर बान दिया और आने जाने वाले शक्सों से उसकी पिटाई करवाई इतना ही नहीं आरोपी को बीना कपड़े के पूरे गाउं में घुमाया गया इसके गले में एक तक्ती टांग दी गई जिस पर लिखा था मैंने एक नबालिक बच्ची से रिप किया इसके बाद उसके हाथ पेर खंबेश से बान कर उसे खुब पिटा गए धन्यवाद वीडियो को लाइक शेयर और सस्क्राइब करना ना भूले